Hey guys, welcome or welcome back to my channel and today I am going to show you how you can drape a heavy sari very perfectly. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरी जो साड़ी है वो सिल्क की है और बॉर्डर भी इसका बहुत हैवी है, तो साड़ी भी पूरी मिला के बहुत हैवी है। लेकिन मैंने इसको कैसे परफेक्टली बहुत ही ईजिली ड्रेप किया है वो मैं आपको दिखाऊंगी और इसके बाद मैं दिखाऊंगी कि कैसे आप, आप अपनी साड़ी को मैचिंग एक्सरसाइज कर सकते हैं। और बहुत ही ईजी स्टेप है और मेनली ये बिगनर्स के लिए है और आप इसमें स्लिम भी दिखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं without wasting so much of time. तो यहाँ पे मैंने साड़ी ले ली है और अब मैं इसको आपको ड्रेप करना बताऊंगी, लेकिन बेसिक्स पहले आप देख लीजिए कि जो साड़ी होती है वो काफ़ी लंबी तो होती है, ये ऑब्वियस सी बात है, बट एक जो साइड होता है वो हमें अपनी कमर में पहले डालना होता है, तो वो ये साइड है जो हम अपनी कमर में पहले डालेंगे। और एक साइड होता है जो आंचल का होता है वो हमारे पल्लू पे जाता है। तो ये समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि कौन सा हमें पहले अपनी कमर में डालना है और कौन सा छोड़ देना है पल्लू के लिए। तो ये जो दूसरा साइड मैं आपको दिखा रही हूँ ये आंचल है और बहुत से आंचल में डिज़ाइन भी डिफरेंट होती है और जो सतिन की साड़ियाँ होती हैं उसमें तो प्लेन होता है, तो उसमें आपको कन्फ्यूज़न की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये मैंने लिया है, लेकिन उसके पहले आप हील्स पहन लीजिए क्योंकि आप कहीं भी जाएंगे तो हील्स पहन के जाएंगे और नहीं तो आपकी साड़ी जो है ना ऊपर ऊपर दिखेगी। अगर आप हील्स पहन के नहीं करते हैं, साड़ी पहन नहीं पहनते और उसके बाद जब हील्स अचानक से पहनेंगे तो साड़ी एकदम ऊपर हो जाएगी, जो कि बहुत ही ऑड लगता है दिखने में। तो यहाँ पे मैंने टक कर लिया है एक साइड में और इसको टक करते करते ले जाएंगे। देखिएगा कि साड़ी गैदर ना होने पाए, बहुत ही प्लेन टक रहे और फिर टाइटली भी रहे थोड़ा सा। और यहाँ पे टाइट करके मैं पीछे टक करूँगी इस तरीके से। साड़ी काफ़ी लोग नहीं पहनते हैं तो उनको आइडिया नहीं होता है, तो जो मैं स्टेप्स बता रही हूँ बहुत ही सिंपल बता रही हूँ, स्पेशली फॉर बिगनर्स। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस तरीके से टक कर लिया है और इसके बाद आगे हम इधर भी मुड़ेंगे, बस उसके बाद ज़्यादा टक नहीं करना है। उसके बाद हम बनाएंगे जो साड़ी की प्लेट्स होती हैं वो बनाएंगे। बहुत ही वो थोड़ा सा टफ लगता है लोगों को, तो वो भी मैं अच्छे से आपको अच्छे से दिखाऊंगी, स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगी। तो ये जो हम टक करके लाए वो यहीं तक टक करना है। उसके बाद जो पल्लू का हिस्सा है पहले हमें उसे नाप लेना है और अपने कंधे पे रख लेना है, जिसलिए कि जो बाद में पल्लू छोटा या बड़ा ना हो जाए। तो ये रहा पल्लू का हिस्सा और इसे पीछे से ला के इस तरीके से हमें अपने कंधे पे रख लेना है। तो मैं एक डिस्टेंस देख ले रही हूँ कहाँ तक मुझे रखना है, तो मुझे ये परफेक्ट लग रहा है, यहाँ पे मैंने रख लिया। अब उसके बाद आता है बारी जो है वो प्लेट्स का, जो कि लोगों को बहुत टफ लगता है, मुझे भी लगता था पहले। तो ये जो हिस्सा है यहाँ पे थोड़ा सा छोड़ देंगे क्योंकि बाद में ये शेप लाएगा हमारे जो साड़ी का। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैंने टक कर लिया है। उसके बाद हम प्लेट्स बनाएंगे इधर से।
और आप देख सकते हैं बाद में इसको जब हम लोग टक करेंगे ना, शेप बहुत अच्छा आएगा और आप इसमें स्लिम भी लगेंगे। लेकिन अभी आते हैं मेन पार्ट जो प्लेट्स है, तो मैं थोड़ा सा जूम करके दिखा दे रही हूँ इस तरीके से। अगर आप बिगिनर हैं तो बहुत ही तेज़ मत करिएगा, धीरे धीरे बराबर से प्लेट्स बनाइएगा। और जो प्लेटिंग है वो मैं पाँच से छः रखती हूँ, जिसलिए कि हम थोड़ा सा मोटे भी ना लगे और अच्छे से प्लेट उठी हुई ना रहे, दबी हुई रहे। तो ये प्लेटिंग हो गई है और इसे आप अपने जो भी पेटीकोट जो भी पहन रहे हैं उसमें आप टक कर लीजिए अच्छे से। और ये रहा, और ये हिस्सा जो बगल में है वो मैंने थोड़ा सा छोड़ा हुआ है, वो बाद में कैसे करना है वो आपको दिखाएंगे। तो एक बार झटक लेंगे पूरी प्लेट्स को बराबर से मिला के इस तरीके से, जिसलिए कि नीचे तक सब कुछ अच्छे से रहे बस। और उसके बाद हमें इसको अपने जो भी पेटीकोट है उसमें टक कर लेना है। तो आप देख सकते हैं मुझे थोड़ा सा, क्योंकि हैवी साड़ी है तो इसे धीरे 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 पहले प्लेटिंग करनी पड़ती है, तो थोड़ा सा टाइम लग सकता है, बट घबराने की कोई बात नहीं है। अगर आप पहली बार कर रहे हैं तो आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा, लेकिन मैं थोड़ा सा प्लेट्स अच्छा बनाने की कोशिश कर रही हूँ, इसलिए थोड़ा सा मैं एकदम अच्छे से प्लेट सारी मिला ले रही हूँ कि साड़ी आपको ऑड ना लगे दिखने में। और ये मेरा नीचे तक हो गया। इस तरीके से आप साड़ी पूरा नीचे तक मिला लीजिए, ये आप देख सकते हैं। और बस इसके बाद हम उसको अपने पेटीकोट और जो भी पहना होगा आपने उसमें टक कर लेना है। तो ये हो गया प्लेटिंग का पार्ट। उसके बाद आता है ये जो पार्ट हमने छोड़ा था, और इधर से हाथ डाल के थोड़ा सा स्पेस रहता है, आप लोग करेंगे तो पता चल जाएगा। तो ये करके इधर करके और उसको थोड़ा सा घुमा के और हम फिर उसको अंदर की तरफ दबा लेंगे। अब इधर का आप शेप देख सकते हैं, ये शेप बहुत ही अच्छा आता है, बहुत ही टाइट भी हो जाता है और आप कहीं भी चलिए फिरिए आराम से, कुछ निकलने का डर नहीं रहेगा। तो ये इधर देख सकते हैं आप कि आपका जो भी शेप है बहुत ही स्लिम आएगा। उसके बाद इसको हल्का सा मोड़ के और हमें अपने पेटीकोट में इसको टक कर लेना है। और बगल वाला पार्ट जो हमने हल्का सा छुटा हुआ था वो ऐसे ही टक कर लेंगे, क्योंकि उधर पल्लू रहेगा तो उतना दिखता नहीं है। पिन की हेल्प से मैंने प्लेट्स को सिक्योर कर लिया है। अब इधर ये साइड हुआ, उसके बाद हम आएंगे इसके बाद पल्लू पे। तो पहले आप इधर देख लीजिए कि कैसा बना है। उसके बाद हम थोड़ा सा अगर गड़बड़ होगा तो बाद में सही कर सकते हैं। अब आते हैं पार्ट पल्लू के। तो यहाँ पे प्लेटिंग करेंगे पल्लू की। तो जो पहला प्लेट रहता है थोड़ा सा चौड़ा रहता है और बाकी के उससे पतले रहते हैं, जिसलिए कि अंदर की तरफ वो दबे रहें और दिखे ना। तो यहाँ पे ये प्लेटिंग हो गई है मेरी पल्लू की, और इसे भी नीचे तक एक एक करके मिलाना पड़ता है। तो इस तरीके से आप थोड़ा सा ले जाएंगे, फिर मिलाएंगे, फिर थोड़ा सा ले जाएंगे और उसके बाद ये अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा। और एक मैं स्टेप बताऊंगी आपको कि जो आपका ब्लाउज़ है अगर डीप है तो वो नहीं दिखेगा, तो वो वाला स्टेप भी मैं आपको इसमें सिखाऊंगी कि कैसे करते हैं वो।
तो पहले तो एक एक करके मिलाना पड़ता है, थोड़ा सा थोड़ा सा हेक्टिक हो जाता है, बट नहीं कोई बात नहीं। और ये जो बॉर्डर का हिस्सा है ना, ये इस तरह से हम लोग टक कर लेंगे तो जो डीप ब्लाउज रहेगा वो दिखेगा भी नहीं और बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए आप ब्लाउज मैचिंग पहन लेते हैं। तो ये रहा मेरा फाइनल लुक और मैं एक्सरसाइज करके भी अभी आपको दिखा देती हूँ। तो कैसा लगा आपको? अच्छा लगा और सिंपल लगा हो तो ज़रूर कमेंट में बताइएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा कर दीजिएगा क्योंकि मैं बहुत भी वीडियोज़ ऐसे लाती रहती हूँ। और अब मैं इसको एक्सरसाइज कर रही हूँ मैचिंग ज्वेलरी से, इयरिंग्स पहन रही हूँ, उसके बाद मैं नेकलेस पहनूंगी। और मैचिंग चूड़ी मैं नहीं पहन रही हूँ क्योंकि सावन चल रहा है तो मैंने ग्रीन कलर की चूड़ी डाली है, तो ग्रीन भी सब पे मैच कर जाती है। आजकल रेड लहंगा आता है उस पर इंसान ग्रीन ज्वेलरी पहनता है तो ग्रीन मैच कर जाती है। और ये रहा फाइनल लुक। तो आपको कैसा लगा? अगर पसंद आए लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा for more updates. Till then bye bye.